आप देख
नमस्कार, आप देख रहे हैं MNS NEWS LIVE. मैं हूं आपके साथ खुशी। आइए देखते हैं कुछ खास खबरें। जेल से छुटकर आए कलयुगी बाप ने किया आठ वर्षीय बेटी का बलात्कार, मां भी देती थी आरोपी का साथ। लखनऊ, उत्तर प्रदेश के बरेली में मानवता को शर्मसार करने वाला मामला सामने आया है और प्रकाश में भी आया है। कलयुगी बाप पिता ने अपनी आठ वर्षीय बेटी का साथ बलात्कार किया। चीख पुकार सुनकर मौके पर चाचा चाची पहुंचे तो आरोपी पिता फरार हो गया। पीड़िता ने जानकारी दी है कि विरोध करने पर सौतेली मां भी उसे उसका साथ देती थी। वहीं पुलिस भी केस दर्ज कर आरोपी का अरेस्ट कर लिया है। रिपोर्ट्स के अनुसार ये मामला बहेड़ी का है और यहाँ आरोपी राजेश कुमार केसर रेलवे फाटक के पास मोची का काम करते हैं। उसके पत्नी भी एक साल पहले उनकी पत्नी का मृत्यु हो गया था और जिसके बाद उन्होंने दूसरी शादी कर ली। पत, पहली पत्नी से आठ साल की आठ वर्षीय की बेटी है। राजेश के भाई ने बताया कि वह पत्नी के साथ झोपड़ी के अंदर रहता था और बेटी के बेटी झोपड़ी के बाहर की ओर सोती थी। सोमवार रात को चिल चीखने चिल्लाने की आवाज़ सुनकर इस पर चाचा चाची मौके पर पहुंचे तो राजेश मौके से फरार हो गया। बच्ची सो रो रही थी। चाचा ने चुप करा करा कर जब पूछा तो उसने बताया कि पिता ने उसके साथ गंदा काम किया है। पहले तो पिता ने बलात्कार करते थे, मगर विरोध करने पर रोने पर सौतेली माँ भी डांटने लगी। वह हमेशा पिता का साथ देती थी। बुधवार को चाचा चाची भतीजा भतीजी और को लेकर पुलिस के पास पहुंचे। मासूम ने पुलिस को बलात्कार के बारे में बताया, जिसके बाद पुलिस ने बच्चे का मेडिकल टेस्ट कराया। वहीं चाची चाचा का शिकायत पर आरोपी के खिलाफ केस दर्ज कर आरोपी पिता को अरेस्ट कर लिया है। सौतेली मां का हिरासत में ले लिया गया है और पुलिस ने बताया कि आरोपी पर पहले भी पॉक्सो की एक तिहा लीगों की भी निराली से जेल कर जेल के लिए उसे भेज दिया गया था। रिपोर्ट्स के अनुसार ये मामला बहेड़ी का है, जहां आरोपी राजेश कुमार केसर रेलवे फाटक के पास मोची का काम करता था। उसकी पत्नी भी एक साल पहले उसकी मृत्यु हो चुकी थी, जिसके बाद उसने दूसरी शादी कर ली। पहली पत्नी से उसे आठ वर्ष की बेटी है। राजेश के भाई ने बताया कि वह पत्नी के साथ झोपड़ी के अंदर सोता था और बेटी को झोपड़ी के बाहर सुलाता था। इसके बाद जब सोमवार रात लड़की चिख, चिल, चिखने और चिल्लाने की आवाज़ सुनाई दी, इस पर चाचा चाची मौके पर मौके पर पहुंचे और राजेश को राजेश मौके से फरार हो गया। बच्ची रो रही थी। चुप कराकर जब पूछा तो बताया गया कि पिता ने उसके साथ गंदा काम किया है। पहले तो उसने बलात्कार करते थे, मगर विरोध करने पर रोने पर सौतेली माँ भी डांटने लगी। वह हमेशा पिता का साथ देती है। बुधवार को चाचा चाची भतीजी को लेकर पुलिस के पास पहुंचे। मासूम ने पुलिस को बताया, बलात्कार के बारे में बताया, जिसके बाद पुलिस ने मेडिकल टेस्ट कराया, जहाँ वहाँ चाचा चाची शिकायत पर चाचा चाची की शिकायत पर आरोपी के पिता के खिलाफ केस दर्ज कर लिया गया है और सौतेली मां को भी हिरासत में ले लिया है। पुलिस ने बताया कि आरोपी पहले भी पॉक्सो में एक हल्द्वानी में केस दर्ज हुआ था, जिसके बारे में उसे कुछ दिन पहले ही जेल से छुटकर बाहर आया था। ऐसी खबरें फिर लेकर आएंगे इसी समय इसी जगह। तब तक के लिए देखते रहिए MNS NEWS नेटवर्क। नमस्कार।
ये है MNS NEWS नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS NEWS.